प्रिय शिक्षार्थियों, आज पुनः मैं डॉक्टर विनोद कुमार गुप्त संस्कृत विषय की ऑनलाइन कक्षा में आप सभी का स्वागत करता हूँ। मैं इसी विश्वविद्यालय में मानविकी विद्या शाखा में आचार्य संस्कृत के पद पर कार्यरत हूँ। पिछले व्याख्यान में Sandhiprakaran के अंतर्गत अयादि संधि एचो अयवायावह की चर्चा हमने की थी। आज हम उसी के विस्तारक सूत्र वान्तोई प्रत्यय एवं गुण संधि की चर्चा करेंगे। वान्तोई प्रत्यय अयादि संधि का ही विस्तारक सूत्र है, जिसका अर्थ है वान्तः, वांत आदेश होते हैं ई प्रत्यये, यकारादौ प्रत्यये परे, यकारादि प्रत्यय परे होने पर। एक वार्तिक है यस्मिन विधिस्तदादावल ग्रहणे, जिस निमित्त में एक अल हो वह तदादि विधि हो जाया करती है। यहाँ पर यकार एक अल वाला है, इसलिए इसका अर्थ यकारादि होगा। तो यकारादि प्रत्यय परे वान्तः आदेशः स्यात्। यकारादि प्रत्यय परे रहते वांत आदेश हो, किसको हो? तो एचो अयवायावह से एच प्रत्याहार के अंतर्गत हम ओ और औकार इन दोनों का अनुवर्तन कर लेते हैं। और ये जो एक अलवाला यकार है ये यत प्रत्यय का अंश है। एक सूत्र है गोपयसोर यत, गो और पयस से यत प्रत्यय हुआ करते हैं। तो यहाँ पर यत प्रत्यय है और यत प्रत्यय का तकार का लोप हो जाया करता है, बचता है केवल यकार। प्रयोग के माध्यम से अगर हम देखें तो प्रयोग है गव्यम, गो य। एचो एवायावह इस सूत्र से गव्यम प्रयोग सिद्ध नहीं हो रहा था, जिस कारण से एक दूसरा सूत्र दिया वांतो ई प्रत्यय। वांतो ई प्रत्यय कहता है कि गकार उत्तरवर्ती ओकार के स्थान में यकार आदि प्रत्यय परे रहते अव आदेश होते। गकार उत्तरवर्ती ओकार से परे यकारादि प्रत्यय विद्यमान है, इसलिए वांतो ई प्रत्यय से ओकार के स्थान में अव आदेश होकर प्रयोग बना गव्य नपुंसकलिंग एक वचन की विवक्षा में प्रयोग बनता है गव्यम। इसी तरह से नाव्यम नौ से यत प्रत्यय, यत का तकार का लोप हो जाता है, बचता है केवल यकार। ये नौ वयो इत्यादि सूत्र से यत प्रत्यय हुआ है, तो वांतो ही प्रत्यय की शर्त यहाँ भी उपस्थित होती है, इसलिए नकार उत्तरवर्ती औकार के स्थान में आव आदेश होकर रूप बनता है नाव्य। और नपुंसकलिंग एक वचन की विवक्षा में प्रयोग सिद्ध होता है नाव्यम। इसके पश्चात एक वार्तिक है अध्व परिमाणे च। अध्व परिमाणे च वार्तिक कहता है कि अगर मार्ग का परिमाण बताना अभीष्ट हो या मार्ग का परिमाण अर्थ ज्ञात हो तो होता क्या है, यह स्पष्ट नहीं है। तो च अध्व परिमाणे च और मार्ग का परिमाण बताना अभीष्ट हो तो वांतो ई प्रत्यय से हम वांत ले लेते हैं और तब अर्थ होता है मार्ग का परिमाण बताना अभीष्ट हो तो वांत आदेश होते हैं। किसको होता है? कहते गकार उत्तरवर्ती ओकार को। कब होता है? तो कहते हैं यूतौ, यूति परे रहते। यहां पर हम गोर यूतौ छंदस्युपसंख्यानम इस सूत्र से गोह और यूतौ का अनुवर्तन कर लेंगे और तब अर्थ होगा गो को वांत आदेश होते हैं यूति परे रहते अगर मार्ग का परिमाण अर्थ अभीष्ट हो तो। प्रयोग है गव्यूति, गो धन यूति। गव्यूति प्रयोग ना तो एचो अयवायावह से सिद्ध हो, होता था और न ही वांतो ही प्रत्यय से। इसलिए इस वार्तिक के माध्यम से यह व्यवस्था की गई कि गकार उत्तरवर्ती ओकार को भी वांत आदेश होगा। कब? यूति परे होने पर। यहाँ पर गकार उत्तरवर्ती ओकार से परे यूति का युकार विद्यमान है, इसलिए अध्व परिमाणे च वार्तिक से गकार उत्तरवर्ती ओकार के स्थान में अव आदेश होकर प्रयोग बनता है गव्यूति। गव्यूति स्त्री क्रोशयुगम इत्यमरः। गव्यूति का अर्थ है दो कोश की माप।
इसके पश्चात अयादि संधि का प्रकरण समाप्त होता है। अब हम लोग चलते हैं गुण संधि की ओर। गुण संधि के संदर्भ में सर्वप्रथम हमें यह जानना है कि गुण संज्ञा किन किन वर्णों की होती है या गुण संज्ञक कौन कौन से वर्ण हुआ करते हैं। इसके लिए आचार्य पाणिनि सूत्र देते हैं अदेन गुण। अदेन गुण अत एन गुण, अत एन च गुण संज्ञा स्यात्। अत और एन की गुण संज्ञा होती है। एन प्रत्याहार है जिसके अंतर्गत एकार ओकार ये दो वर्ण आते हैं, तो अत, एकार और ओकार ये गुण संज्ञक वर्ण कहे जाते हैं। यहाँ पर आकारोत्तरवर्ती तकार की क्या भूमिका है, इसके लिए अगला सूत्र देते हैं तपरस्तत्कालस्य। वृत्ति में लिखते हैं तः परो यस्मात् स च तात्परश्चोच्चार्यमाण समकालस्यैव संज्ञा स्यात्। अर्थात तकार परे है जिससे और तकार से परे है जो, ये अपने उच्चारण काल के समान उच्चारण काल वाले वर्णों का बोध कराते हैं। आशय यह है कि जो तकार है, तकार से परे जो वर्ण होंगे और तकार जिससे परे है वह ह्रस्व होगा तो ह्रस्व का बोध कराएगा, दीर्घ होगा तो दीर्घ का बोध कराएगा और प्लुत होगा तो प्लुत का बोध कराएगा। यहाँ पर हम देखते हैं अत एन तकार ह्रस्व से परे है, इसलिए अत के आकार से ह्रस्व आकार का बोध होगा, अर्थात यह केवल ह्रस्व सवर्णों का ही बोध कराएगा। संज्ञा प्रकरण में स्वरों के भेद विवेचन के संदर्भ में यह बताया गया था कि कुल 18 प्रकार के स्वर हुआ करते हैं, छह प्रकार के ह्रस्व, छह प्रकार के दीर्घ और छह प्रकार के प्लुत।
तो ह्रस्व से परे तकार होगा तो ह्रस्व के छह का बोध कराएगा और ह्रस्व तवर्ग या तकार दीर्घ से परे होगा तो दीर्घ के छह भेदों का बोध होगा और तकार प्लुत से परे होगा तो प्लुत के छह भेदों का बोध होगा। ये अदेन गुण में ह्रस्व आकार से परे तकार है, इसलिए ह्रस्व आकार का ही बोध होगा। इसका मतलब यह है कि अदेन गुण से ह्रस्व आकार, एकार और ओकार इन तीन वर्णों का बोध होगा। इन्हीं तीन वर्णों की गुण संज्ञा होती है। आकार, एकार, ओकार ये तीन गुण संज्ञक वर्ण हैं। इसके बाद गुण संधि विधायक सूत्र आता है आद गुण। आद गुण सूत्र कहता है अवर्ण से गुण। भाव स्पष्ट नहीं है तो हम इको यणचि से अचि का अनुवर्तन कर लेंगे। एकः पूर्व परयोः इस सूत्र का अधिकार चलता है। एकः पूर्व परयोः की सूत्र संख्या है छह एक इक्यासी। यहां से लेकर ख्यत्यात् परस्य जिसकी सूत्र संख्या है छह एक एक सौ आठ तक इसका अधिकार चलता है, अर्थात यहाँ से लेकर के छह एक एक सौ आठ तक पूर्व और पर दोनों के स्थान में एकादेश का विधान करता है एकः पूर्व परयोः सूत्र। तो यहाँ पर एकः पूर्व परयोः का अधिकार है। तब अर्थ होगा अवर्णादचि, अवर्ण से अच परे होने पर एकः पूर्व परयोः पूर्व परयोरेकः गुणादेशः स्यात्। पूर्व और पर दोनों के स्थान में गुण एकादेश हो। वृत्ति में यही स्पष्ट करते हैं, अवर्णादचि परे पूर्व परयोरेकः गुण आदेशः स्यात्। अवर्ण से अच परे रहते पूर्व पर के स्थान में गुण एकादेश हो। प्रयोग है उपेंद्र।
उपधन इंद्र। आगे चलकर जब हम दीर्घ संधि और वृद्धि संधि की चर्चा करेंगे तो अक से परे अक प्रत्याहार का वर्ण होने पर अकह सवर्णे दीर्घ से दीर्घ होता है और अच से परे एच प्रत्याहार का वर्ण होने पर वृद्धि होती है पूर्व और पर दोनों के स्थान में। जहां दीर्घ होगी, जहां दीर्घ संधि प्राप्त होती है, वृद्धि संधि प्राप्त होती है, वहां वहां गुण संधि की प्राप्ति होती है। लेकिन होता नहीं, क्यों? अगर वहां भी गुण संधि हो जाएगी तो फिर दीर्घ और वृद्धि इनका कोई स्थान नहीं बचेगा। इसलिए दीर्घ संधि अकह सवर्णे दीर्घ और वृद्धिरेचि दोनों आद गुण को बाध करके वृद्धि संधि और दीर्घ संधि हो जाया करती है। तो पकार उत्तरवर्ती आकार अवर्ण है और उससे परे इंद्र का इकार अच है। इंद्र का इकार ना तो एच प्रत्याहार का वर्ण है और ना ही अक प्रत्याहार का। पकार उत्तरवर्ती आकार अवर्ण अक प्रत्याहार से परे सवर्ण विद्यमान है। इसलिए यहां पर ना तो दीर्घ संधि होगी और ना ही वृद्धि संधि। आद गुण में केवल इकार, उकार, ऋकार और ऋकार, ये चार वर्णों के परे रहते ही गुण संधि की स्थिति उत्पन्न होती है। तो आकार, पकार उत्तरवर्ती आकार और इंद्र का इकार, इन दोनों के स्थान में आद गुण से गुण एकादेश प्राप्त होता है। गुण संज्ञक वर्ण तीन है। प्रश्न उठता है कि इन तीन में से कौन होगा?
एक सूत्र पढ़ा था इको यणच के संदर्भ में, स्थाने अंतरतमः, जिसका भाव यह है कि उच्चारण स्थान जिनका सदृशतम हो वही आदेश होता है। अनेक आदेश के होने पर जिनका उच्चारण स्थान स्थानी के सदृशतम हुआ करता है वही आदेश होता है। अ का उच्चारण स्थान है कंठ, ए का उच्चारण स्थान है कंठतालु और ओ का उच्चारण स्थान कंटु कंठोष्ठ है। स्थानीय आकार का उच्चारण स्थान कंठ और इकार का उच्चारण स्थान तालु है। इसलिए पूर्व और पर दोनों के स्थान में स्थानीय अंतरतमः की सहायता से एकार गुणादेश हो गया और प्रयोग बना उपेंद्र और प्रातिपदिकत्वात् सुप आदि की उत्पत्ति होकर के उपेंद्र प्रयोग सिद्ध होता है। इसी प्रकार गंगोदकम, गंगोदकम गंगाधन उदकम, गकार उत्तरवर्ती आकार अवर्ण है और उससे परे उदकम का उकार अच विद्यमान है, इसलिए आद गुण से पूर्व और पर दोनों के स्थान में स्थाने अंतरतमः की सहायता से ओकार गुणादेश हो जाता है और प्रयोग बनता है गंगोदक। और नपुंसक लिंग एक वचन की विवक्षा में गंगोदकम प्रयोग सिद्ध होता है। उदकम की एक बहुत बड़ी विशेषता है, अगर भूलवश उदकम का उकार उच्चरित न होने पाए दकम, तो दकम का अर्थ भी जल होता है। उदकम का अर्थ जल, दकम का अर्थ जल। और अगर वक्ता उकार और दकार दोनों को भूल जाए, केवल कम का उच्चारण करे, तो कम का अर्थ भी जल होता है। खैर, विषयांतर है।
गंगोदकम रूप सिद्ध हुआ। गुण संज्ञक वर्ण तीन है, आकार, एकार, उकार। एकार और ओकार का उदाहरण आपने समझा। अब गुण संज्ञक वर्ण आकार की स्थिति कहाँ पर होती है, उसके लिए सूत्र देते हैं उरण रपरः। उरण रपरः विच्छेद करें, उहु अण रपरः। उहु यह री के षष्ठी का एक वचन है। अर्थ होगा री के स्थान पर अण होगा और यह किस रूप में होगा तो कहते हैं रपरः, रपर प्रवृत्त होगा। री के स्थान में जो अणादेश होगा वह रपर प्रवृत्त होगा। अर्थात आकार है तो अर होगा, इकार है तो इर होगा और उकार है तो उर होगा। इसी तरह से लृकार के संदर्भ में भी हम जाने, आकार होगा तो अल, इकार होगा तो इल, उकार होगा तो उल। इसी को वृत्तिकार स्पष्ट करते हैं, री इति त्रिंशतः संगीत्युक्तम। री, रिकार और लृकार, रिकार के अठारह भेद और लृकार के बारह भेद, ये दोनों मिलकर तीस भेद हो जाया करते हैं। तो रिकार और ऋकार ये अपने तीस सवर्णों के बोधक होते हैं। उनके स्थान में यह अण, जो अण आदेश होता है सह रपरः सन्नेव प्रवर्तते, वह रपर हो करके ही प्रवृत्त होता है। प्रयोग है कृष्णर्धि, कृष्णधन रिद्धि। अणकार उत्तरवर्ती अकार अवर्ण है और उससे परे रिद्धिकारिकार अच विद्यमान है। आद गुण से पूर्व और पर दोनों के स्थान में गुण एकादेश प्राप्त होता है। आ का उच्चारण स्थान कंठ है, री का उच्चारण स्थान मूर्धा है, ऋतु रसाणाम मूर्धा। गुण संज्ञक वर्णों में किसी का भी उच्चारण स्थान मूर्धा नहीं है। अतः अणाकार उत्तरवर्ती अकार आवरण है और आद गुण से इन दोनों के स्थान में एकादेश होता है और चूंकि गुण संज्ञक वर्णों में किसी का भी उच्चारण स्थान मूर्धा नहीं है, इसलिए यह उरण रपरह से रपर प्रवृत्त होगा, क्योंकि आकार अण प्रत्याहार का भी वर्ण है। तो जो अणादेश होता है वह रपर प्रवृत्त होकर के होता है, इसलिए यहाँ पर दोनों आकार और ऋकार दोनों के स्थान में अर हो गया और मिला देंगे तो बनेगा कृष्णार्धि। और प्रातिपदिकत्वात् सुप आदि के उत्पत्ति होकर प्रयोग बनेगा कृष्णार्धि। इसी तरह से तवलकारः प्रयोग सिद्ध होता है। अगला सूत्र है लोपः शाकल्यस्य। आचार्य पाणिनि यथावसर अपने पूर्ववर्ती वैयाकरणों का भी नाम निर्देश करते हैं, उनके मतों का भी सम्मान करते हैं और इसीलिए वह समय समय पर अपने पूर्ववर्ती वैयाकरणों के मत का उल्लेख किया है अष्टाध्यायी में। और लोपः साकल्यस्य भी शाकल्य ऋषि के मत के अनुसार शाकल्य ऋषि के अनुसार लोपः, लोप होता है। ये पाणिनि का मत नहीं है, अपितु शाकल्य ऋषि का मत है। इस सूत्र का पूर्ण अर्थ जानने के लिए हमें भो, भगो, अघो, अपूर्वस्य वाशि से अपूर्वस्य वा और अशि का अनुवर्तन कर लेते हैं और ब्योर लघु प्रयत्न तरह साकटायनस्य इस सूत्र से ब्योह का अनुवर्तन कर लेंगे और तब अर्थ होगा, वृत्तिकार लिखते हैं अवर्ण पूर्वयोः पदांतयोः यवयोः लोपः वा अशि परे। अवर्ण पूर्वक पदांत यकार और वकार का लोप हो जाए विकल्प से कब? अशि परे, अश प्रत्याहार का वर्ण परे रहते। इस सूत्र में तीन चीजें बताई गई। पदांत, अवर्ण पूर्वक यकार एवं वकार का लोप। और यकार वकार कैसा होना चाहिए? यकार वकार पदांत में होना चाहिए और उससे परे अश प्रत्याहार का वर्ण होना चाहिए, अश परे रहते, तब जाकर लोप होता है किसका? यकार और वकार का। तो अवर्ण पूर्वक पदांत यकार और वकार का विकल्प से लोप हो जाए, अश परे रहते, यह सूत्र का आशय है।
इसके बाद एक दूसरा सूत्र आता है पूर्वत्रा सिद्धम। पूर्वत्रा सिद्धम वृत्ति में लिखते हैं सपाद सप्ताध्यायीं प्रति त्रिपाद्य सिद्धा त्रिपाद्यामपि पूर्वं प्रति परशास्त्रम सिद्धम। सपाद सप्ताध्यायीं प्रति, अष्टाध्यायी में आठ अध्याय हैं और प्रत्येक अध्याय में चार पाद हैं और प्रत्येक पाद में सूत्र हैं। तो इसमें कहते हैं कि सपाद सप्ताध्यायी प्रति, सपाद कहते हैं सवा को। पहले जब चवन्नी चला करती थी तो चवन्नी एक रुपए का चौथाई भाग है, तो एक रुपये पच्चीस पैसे या एक रुपया और चवन्नी मिलाकर सवा रुपया हुआ करता था। तो चार पाद हैं प्रत्येक अध्याय में। तो इसका मतलब है ये है कि अगर चार पाद में से पहला पाद पूर्व वाले अध्याय के साथ मिला दिया जाए तो वह सवा बन जाता है। हम्म, तो सपाद सप्ताध्यायी प्रति, सवा सात अध्याय के प्रति, अर्थात सात अध्याय एवं आठवें अध्याय का पहला पाद, ये सवा सात अध्याय के अंतर्गत आएंगे। सवा सात अध्याय के प्रति त्रिपाद्य सिद्धा, त्रिपादी असिद्ध है। आठवें अध्याय के जो दूसरा, तीसरा और चौथा पाद है, ये त्रिपादी कहे जाते हैं। तो सवा सात अध्याय के प्रति त्रिपादी असिद्ध है। और त्रिपाद्यामपि पूर्वं प्रति परशास्त्रम सिद्धम, त्रिपादी में भी पूर्व के प्रति परशास्त्र असिद्ध है।
इस के लिए हम अब अगले व्याख्यान में उदाहरण के सहित लोपः शाकल्यस्य और पूर्वत्रा सिद्धम इन दोनों सूत्रों की व्याख्या करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।